तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लासेस में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं कि किस तरीके से USERMORM के अंदर data को शो कराएंगे। ठीक है, चलिए, तो हम कल ही की जो हमारा ये था USERMORM था उसी को हम फॉरवर्ड करते हैं। आप लोग तो कुछ बना के भेजते नहीं है तो क्या करें। तो ये जो USERMORM आपके सामने ये दिखा हुआ है, इसी USERMORM को आगे हम ये करते हैं, इसी में एक बनाते हैं, नया USERMORM बनाते हैं। USERMORM, अब जैसे कि पुराना USERMORM जो आपने बना रखा है उसके data को कॉपी करने का तरीका ये है कि आप USERMORM पे जाए, Ctrl A करें, कॉपी करें और USERMORM 2 पे उसको पेस्ट कर दें, तो पेस्ट हो जाता है।
Control A से सर।
हाँ, Ctrl A से। तो अब क्या करना है मुझे कि यहाँ पे मैंने बोल दिया चेक कहाँ। मैं चाहता हूं कि जैसे मैं USERMORM को यूज करूं, 1 लिखूं, चेक करूं, तो मुझे इस 1 का data जो यहां अवेलेबल है यहां पे शो होना चाहिए। ठीक है, और data एंट्री फॉर्म को यहां पे चेक data कर देते हैं, चेक एंट्री, चेक या सर्च ये करते हैं, हाँ चेक सर्च data. ठीक है, तो इस पे कोड करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं इसमें कि हम काउंट if का फॉर्मूला लगाएंगे कि if नहीं करता हूं C equal to application dot worksheet function dot, यहां बड़ा कर देता हूं मैं, डॉट काउंट if. ऐसा इसलिए क्योंकि जो मैच वगैरह लगाएंगे उसमें दिक्कत हो सकती है। किसकी? इसके दो तरीके हैं, दोनों तरीके समझा रहा हूं। एक तरीका है कि काउंट if करें और काउंट if करने के बाद यहां पे मैंने बोला कि रेंज ए से लेके ए और me dot text box 1 dot value. फिर कंडीशन होगा कि if c is greater than equal to 1 then row equal to application dot worksheet function dot match, और मैच में हमने वैल लगाया और कहा me dot text box 1। क्यों? क्योंकि जो इसको हम सर्च कर रहे हैं वो हमारा टेक्स्ट है, माने वैल्यू है, मतलब यहाँ पे हमारा नंबर है बट टेक्स्ट बॉक्स तो वैल्यू होता है, इसलिए वैल्यू से इसको वैल्यू में कन्वर्ट करते हैं। और हम बोले कि रेंज पूरे एक कॉलम में सर्च करेंगे, इससे मुझे इसका रो नंबर पता चलेगा। उसके बाद देंगे कि सेल्स चाहे या फिर रेंज, इसे देता हूं कि रेंज कि बी के साथ हमने आर को कंबाइन किया और बोला कि dot value equal to me dot text box 2 dot value, और इसी को कॉपी करते हैं, पेस्ट पेस्ट पेस्ट, नहीं हम गलत कर दिए, गलत कर दिए, उल्टा कर दिए हम, ये होता,
टेक्स्ट हम्म।
ठीक है। और फिर इसको copy paste paste, text box 3 and text box 4, name city error number, और यहाँ पे बी के जगह पे सी और यहाँ पे डी, जीता किया ना, हाँ ठीक है। तो और यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे एंड if. अब मैं इसको प्ले करता हूँ और मैंने यहाँ पे दिया कि 1 और यहाँ पे चेक किया, एक मिनट, मैंने किस पे लगाया, इसी पे लगाया ना, वो हमने लेवल डॉट क्लिक पे कर दिया, माफ कीजिएगा, हमने कोडिंग कहीं अलग कर दी थी, हमें कमांड बटन डॉट क्लिक पे करना था। अब हम प्ले करते हैं, 1 चेक, रिजल्ट आ गई। फिर यहाँ पे 2 चेक, 3 चेक, समझ गए।
लेकिन अब मैं दूसरा तरीका बताता हूं। दूसरा तरीका ये कि एक तो हमें यहाँ बटन पे क्लिक करना होता है, लेकिन मैं चाहता हूँ नहीं, मैं जैसे यहाँ पे टाइप करूं, टाइप करते ही यहाँ पे data आना चाहिए, और डिलीट करूं तो ये ब्लैंक होना चाहिए। लाइव चाहिए, इवेंट, लाइव इवेंट चाहिए, क्लिक इवेंट नहीं चाहिए। तो और दूसरा कि इसको दूसरे तरीके से कैसे किया जाएगा, चलिए तो यहां पे हम लगाएंगे लूप का फॉर्मूला, लूप लगाएंगे कि for i equal to 2 से है कि 2 to range a 65,000 dot and, और यहां पे XLS up dot row, ठीक है। और यहां पे कंडीशन होगा कि if range ए के साथ हम कंबाइन करेंगे इसको आई को, dot value is equal to val me dot text box 1 dot value, then ये पूरा मेथड यहां भी आएगा और यहां पे आर की जगह पे आई हो जाएगा, आई आई, और यहां पे हो जाएगा एग्जिट सब और एंड if और नेक्स्ट I, next I. और दूसरा कि ये भी हो सकता है कि वो सर्च ना कर सके, ठीक है ना, तो उसके ऊपर हम कर देते हैं के एक वेरिएबल ले लेते हैं ऐसे ही, ताकि ब्लैंक कर देगा, ठीक है। अब इसको हम प्ले करते हैं। अब मैंने यहाँ पे 1 डाला, रिजल्ट आ गया, डिलीट किया, ब्लैंक हो गया, 8 डाला, 9 डाला, 7 डाला, दिख रहा है आपको? अगर मैं 10 करूं तो 10 है ही नहीं, तो ब्लैंक। अब ब्लैंक की जगह मैं चाहता हूं data not found लिखा है, data not found, तो यहां पे जहां पे मैंने के यूज किया है ना, तो k equal to मैं लिख दूंगा कि data not found, ठीक है। इसलिए मैंने वेरिएबल लिया, ब्लैंक नहीं लिखा कि 1 data आ गया, 11 data not found, समझ गए। दूसरा, अब मैं चाहता हूं कि अब इसमें भी हम चेंजिंग कर देते हैं तो ना कर सके, मैं चाहता हूं कि ये डिसेबल रहे, समझे, सिर्फ विजुअल हो, एडिट ना हो। तो इसको सिलेक्ट करें और सिलेक्ट करने के बाद जहां पे आपने ट्रू दी, यहां पे एक अनेबल है, यहां पे माफ कीजिएगा अनेबल या अनेबल है, अनेबल को ट्रू करें, फॉल्स कर दें, अनेबल फॉल्स, और यहां इसको भी सिलेक्ट करके हमने बोला फॉल्स। तो अब क्या होगा कि अब देखिए इसमें हम क्लिक भी नहीं कर सकते और डिसेबल हो गया, समझे। अब मैं एक चीज और चाहता हूं कि जब मैं इसमें कोई एंट्री करूं तो मेरा ये चेक बॉक्स दिखे, ये ना दिखे। जब मैं कुछ टाइप करूं तो भी यहां पे दिखना चाहिए, अदरवाइज नहीं दिखना चाहिए। तो उसके लिए पहले तो हम इसको चेक बॉक्स को, जो हमारा जो बटन है, इस बटन को सबसे लास्ट में देखिएगा विजुअल ट्रू है, उसको फॉल्स कर दीजिए, तो बाहर वो विजुअल ही नहीं होगा, विजुअल नहीं होगा। और मैं चाहता हूं कि जब मैं यहां पे टाइप करूं तो विजुअल हो, तो उसके लिए यहां चेंज पे हमें कंडीशन देनी पड़ेगी, ऊपर ही दे देते हैं कि if मी, यहां पे लेन दे देते हैं हम, me dot text box 1 dot value is not equal to blank, then me dot command button 1 dot visual equal to true, else इसको सिलेक्ट करके हम यहाँ पे पेस्ट करते हैं एंड if, और ट्रू के जगह पे फॉल्स कर देते हैं। इससे क्या होगा कि जब मैं इसमें कुछ टाइप करूंगा तो ट्रू होगा, दिख रहा है आपको, समझ गए सर?
हाँ सर।
तो एक कोडिंग मैं आप लोगों को मेल कर रहा हूं, ये फाइल ही मेल कर देता हूं मैं आप लोगों को। आप लोग कुछ और नया सा यूजर फॉर्म बना के मुझे भेजें सर।
ठीक है,
सर ये मेल आया है सर मेरे को, ये कल का भी मेल आया है मेरे को,
मिला है आपको? ठीक है,
एक बार चेक करो ना सर।
सर मेल कर दो ना।
मैं कल की एक आज की मेल कर देता हूँ आपको।
Yes sir, yes sir.
Sir ये Excel फाइल मेल कर दो ना।
क्या बोल रहा है? मैं मेल कर देता हूँ आपको,
Excel फाइल मेल कर दो सर ये।
जस्ट मेल कर रहा हूँ। Excel फाइल मैं अभी आपके सामने ही मेल कर देता हूँ। ठीक है,
सर।
हाँ जी
हेलो।
बोलिए।
सर मैंने आपसे वो एक पूछा था, क्या कहते हैं जो जो data में होता है ना, data कनेक्शन में जहाँ पे क्वेरी सेट करते हैं, वहाँ पे अगर वो जो फाइल है अगर वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड है तब उससे हम कराना हो तो।
तो वहाँ पे कनेक्शन में पासवर्ड डालना होता है क्या
हाँ सर वो नहीं पता कैसे डालेंगे, नहीं ये नहीं पता मुझे। जैसे पासवर्ड प्रोटेक्टेड फाइल है, कनेक्शन करना हो तो।
कनेक्शन? हाँ तो वही तो मैं आपको बोल रहा हूँ, कनेक्शन करते समय आप जैसे कनेक्शन करेंगे ना उसमें पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगा तो पासवर्ड पूछेगा। किसके वीवीए के थ्रू कर रहा है कि Excel के, नॉर्मल Excel के थ्रू कर रहे हैं आप?
नॉर्मल।
हाँ तो पासवर्ड पूछेगा अगर प्रोटेक्टेड होगा तो सर, अदरवाइज
सर नहीं पूछा था मैं तो कहीं।
नहीं पूछ रहा है सर।
नहीं।
या दूसरा, जब data कनेक्शन करेंगे तो यहाँ इसमें यहाँ पे data में यहाँ पे कनेक्शंस के अंदर में उसको सेलेक्ट कीजिए, इसकी प्रॉपर्टीज में जाइए और डेफिनेशन में देखेंगे तो यहाँ आपको दिखेगा पासवर्ड।
जी। अच्छा।
ठीक है ना, ये रहा पासवर्ड, इसके अंदर पासवर्ड फाइल का डाल दें।
ठीक है सर।
ठीक है सर, पता नहीं मेल क्या प्रॉब्लम हो रही है, बाउंस बैक हो रही है, देखिए ब्लॉक का आ गया।
हाँ। Thank you
अब यही प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं सर हम।
sir, वो मेल ज़्यादा हो गया आपको।
नहीं, मेल तो ज़्यादा नहीं हुआ है क्योंकि ये भी बहुत स्पेस बाकी है इसमें, मैंने बहुत सारे मेल डिलीट किए हैं ना इसमें, मेल ज़्यादा नहीं हुआ है, पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैं दोबारा देखता हूँ किसी दूसरे मेल आईडी से भेज के।
ठीक है सर।
ठीक है।